Good morning all dear student, if you are new to this channel then subscribe and press the bell icon. बच्चों, आज का क्लास हम लेके आए हुए हैं क्लास एट की पाठ्यपुस्तक गणित का अध्ययन करेंगे। तो आपका स्वागत है आपका प्यारा channel AtoZ study point पर। तो आपसे मेरा रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी सब्सक्राइब कर दीजिए और अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू जारी कीजिए, क्योंकि यह चैनल इसलिए बनाया गया है कि अगर आप ट्यूशन से दूर रहते हैं पर आपको पढ़ने का कोई सुविधा उस तरह से प्राप्त नहीं हो पाता है और आप असुविधा से घिरे रहते हैं और आपको पढ़ाई करने में काफ़ी ही त्रुटि होती है, तो आपका मन कैसा होता है, संकोच हो जाता है कि कैसे पढ़ाई करें, हमको कौन बताएगा, ये समझ में नहीं आता है। तो आप घबराइए नहीं बच्चों, आपका प्यारा channel AtoZ study point पर जुड़ें और अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू जारी रखें। अगर कुछ दिक्कत हो तो यथाशीघ्र वीडियो को देखकर तुरंत कमेंट करें, मैं आपका फीडबैक अवश्य दूंगा। आइए क्लास को शुरू करते हैं। बच्चों देख रहे हैं आपका ये प्रश्नावली 1.3 का एक्सरसाइज है और इसमें से क्या कहा है देख रहे हैं, निम्नलिखित को सत्यापित कीजिए। तो निम्नलिखित को सत्यापित कीजिए, ये क्या होता है? तो सत्यापित का क्या होता है अर्थ बच्चों? तो सत्यापित का अर्थ होता है कि जांच कीजिए। तो जांच क्या करेंगे, यहाँ पर देखिए बराबर चिन्ह है और ये आपका लेफ्ट हैंड साइड है और ये आपका राइट हैंड साइड है। तो चलिए क्वेश्चन को बनाते हैं और शुरू करते हैं। अच्छी तरह से देखिए क्या लिखेंगे हम, left hand side equal to क्या लिखेंगे, तीन बटे आठ गुना लिखेंगे पाँच बटे नौ। अब यहाँ बच्चों देखिए आपका कितना हो गया, तीन तिया नौ कट गया। अब यहाँ क्या है, पाँच और आठ नहीं कटेगा, तो क्या हो गया, पाँच और एक यहाँ है, तो पाँच और एक को गुना करेंगे तो कितना होगा, पाँच आपका हो जाएगा, बटे आठ और तीन गुना करेंगे तो कितना होगा, आठ तिया चौबीस हो जाएगा। तो ये हो गया। अब हम देखते हैं कि राइट हैंड साइड, ये लेफ्ट हैंड साइड का बनाए, <clears throat> अब बनाते हैं राइट हैंड साइड का। क्या लिखते हैं, पाँच बटे नौ गुना तीन बटे आठ, इसको लिखे। अब क्या करेंगे, कहाँ पर कट रहा है देखिए, तीन तिया नौ, अब ये नहीं कटेगा तो क्या लिखेंगे यहाँ पर, पाँच और ये तीन अठे चौबीस हो गया। तो बच्चों यहाँ देखिए आप, ये भी इसका पाँच बटे चौबीस आ गया और ये भी आपका पाँच बटे चौबीस आ गया। इसका मतलब है कि मेरा दोनों पक्ष बराबर है, इक्वल है। तो क्या लिखेंगे, लेफ्ट हैंड साइड बराबर है राइट हैंड साइड, यहाँ लिखेंगे दैट इज प्रूव्ड। ये सिद्ध होता है कि ये दोनों पक्ष मेरा बराबर है, यही सिद्ध करने के लिए कहा रहा है। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। बच्चों देख रहे हैं आपका दो नंबर क्वेश्चन बी नंबर में आ गया है, एक का बी नंबर क्वेश्चन। तो इसे हल करना है, क्या करेंगे, सत्यापित करेंगे। तो यहाँ क्या लिखेंगे, उसी तरह लिखिए, लेफ्ट हैंड साइड बराबर क्या लिखेंगे, माइनस सात बटे नौ गुना लिखेंगे तीन बटे चौदह।
और इसे हल करेंगे। बच्चों ध्यान रहे कैसे हल करेंगे, तीन तिया नौ हो गया और ये सात दूनी चौदह हो गया, अब यहाँ एक हो गया और यहाँ आपका क्या है, एक ही हो गया। तो यहाँ अब देखें बच्चों, ये आपका एक और एक जब गुना करेंगे तो आपका क्या होगा, एक ही होगा। और यहाँ क्या है, तीन दूनी छः, तो तीन दूनी छः लिखेंगे, यानी आपको कटाना है। अब यहाँ देखेंगे राइट हैंड साइड में आपका क्या लिखा हुआ है, आप देख रहे हैं तीन बटे चौदह है, तीन बटे चौदह गुना माइनस सात बटे नौ है, तो कहाँ कहाँ कटेगा, इसको कटा दीजिए, तीन तिया नौ, अब ये हो गया सात दूनी चौदह हो गया। तो यहाँ बच्चों ध्यान रहे आपका, आप देखेंगे ये कितना हो गया, एक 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 हो गया और ये आपका कितना होगा, तीन दूनी छः हो गया। तो अब देखिए माइनस एक बटे छः और ये माइनस एक बटे छः, ये लेफ्ट हैंड साइड में माइनस एक बटे छः और राइट साइड में एक बटे छः, माइनस एक बटे छः है। तो ये क्या होता है, तो ये लिखेंगे लेफ्ट हैंड साइड बराबर है राइट हैंड साइड। ये आपका बच्चों ये प्रूव्ड हो गया, यही प्रूव्ड करने के लिए कह रहा है। उम्मीद है बच्चों आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा, कहीं भी कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। बच्चों देख रहे हैं आपका ये दो नंबर क्वेश्चन है, क्या लिखा है कि निम्नलिखित को सत्यापित कीजिए। ये सत्यापित कीजिए का मतलब क्या होता है, जांच कीजिए। तो जांच कैसे करेंगे, एक नंबर बनाए ना, तो वही दो नंबर वाला क्वेश्चन वही भी है, तो इसको बनाएंगे, लिखते चलिए अच्छी तरह से। क्या लिखेंगे, लेफ्ट हैंड साइड बराबर वही लिख दीजिए। क्वेश्चन को पहले उतार लेते हैं, गुना माइनस सात बटे चार, ब्रैकेट को बंद कर दीजिए और गुना वन बाय थ्री। बच्चों इसको हल कीजिए, पहले ब्रैकेट का काम करते हैं। तो ब्रैकेट में काम क्या करेंगे, देखिए दो और सात नहीं कटेगा, पाँच और चार नहीं कटेगा, तो इस सबको गुना कीजिए, माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा आपका सात पच्चे पैंतीस हो जाएगा, और ये आपका क्या हो गया, चार दूनी आठ हो जाएगा। तो ये ब्रैकेट मेरा खत्म हो गया। अब यहाँ गुना का चिन्ह है, गुना लिखिए, एक बटे तीन है, एक बटा तीन लिख दीजिए। अब क्या करेंगे बच्चों, देखिए अच्छी तरह से, ये आपका कहीं कटेगा नहीं। अब क्या हो गया, पैंतीस बटे, अब क्या करेंगे, आठ तिया चौबीस हो गया। तो बच्चों ध्यान रहे, अब ये पैंतीस बटे चौबीस जो हुआ ये आपका आंसर ये आ गया। अब इसको देखते हैं कि राइट हैंड साइड में ये पैंतीस बटा चौबीस मेरा आता है कि नहीं आता है। आइए इसको अच्छी तरह से देखते चलिए। यहाँ लिखेंगे, यहाँ लिखेंगे राइट हैंड साइड, ये लेफ्ट हैंड साइड हो गया, ये अब यहाँ लिखेंगे right hand side equal to, ये क्वेश्चन को उतारना होगा बच्चों, माइनस पाँच बटा दो गुना माइनस सेवन बाई फोर गुना है वन बाई थ्री है, ब्रैकेट को बंद कर दीजिए। अब बच्चों क्या करेंगे, इसे हल कीजिए, पहले ब्रैकेट वाला हल करेंगे, तो इसको पहले उतार देते हैं यहाँ पर। अब क्या करेंगे, सात एक का सात हो जाएगा, यहाँ माइनस है यहाँ प्लस है, अब यहाँ क्या प्लस माइनस माइनस हो जाएगा यहाँ पर, कितना हो गया सात, और यहाँ करेंगे चार तिया बारह हो जाएगा। अब बच्चों ध्यान रहे, अब आप देखिए क्या ये कटेगा कहीं, ये तो कहीं नहीं कटने वाला है। तो क्या हो गया, माइनस माइनस क्या हो गया, प्लस हो गया, सात पचे कितना हो गया, सात पचे पैंतीस हो गया और बारह दूनी चौबीस हो गया। अब बच्चों देखिए यहाँ पैंतीस बटा चौबीस आपका यहाँ है और पैंतीस बटा चौबीस यहाँ भी आपका है। तो आंसर क्या होगा, लेफ्ट हैंड साइड बराबर है राइट हैंड साइड। ये आपका बच्चों प्रूव्ड हो गया। इस तरह से आपको जांच करने के लिए कहा रहा है क्या आंसर आपका दोनों साइड सही है कि नहीं। ये आपका लेफ्ट हैंड साइड है और ये आपका राइट हैंड साइड है, इस बात को याद रखिएगा, यही आपको सिद्ध करने के लिए कहा रहा है। उम्मीद है बच्चों आपको अच्छी तरह समझ में आ गया है। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। बच्चों क्वेश्चन को देख रहे हैं आपके पास आ चुका है तीन बटे पाँच गुना माइनस दो बटे ग्यारह गुना है पाँच बटे चार इक्वल टू तीन बाय पाँच गुना माइनस दो बटे ग्यारह गुना पाँच बटे चार। तो इसको क्या करेंगे, इसको जांच करना है, इसको सत्यापित करना है, इसको सिद्ध करना है, यही कह रहा है। तो बच्चों यहाँ पर लिख लीजिए लेफ्ट हैंड साइड बराबर है क्या है, लिखेंगे तीन बटे पाँच गुना माइनस दो बटे ग्यारह, ब्रैकेट को बंद कर दीजिए, गुना पाँच बटे चार है। अब इसको हल करते हैं, पहले ब्रैकेट वाला काम कर दीजिए, कितना होगा, कहीं कटने वाला है कहीं कटने वाला नहीं है, इसको कटा देंगे क्या होगा, माइनस और प्लस, प्लस माइनस माइनस आपका होगा, दो तिया छः हो जाएगा, यहाँ लिख दीजिए, और ग्यारह पचे पचपन आपका हो गया, गुना यहाँ पाँच है और यहाँ चार है। अब बच्चों इसको अच्छी तरह से देखिए क्या होगा, तो ये कट जाएगा आपका ग्यारह पचे पचपन हो गया। अब क्या करेंगे, दो दूनी चार, ये आपका होगा दो तिया छः हो जाएगा। अब बच्चों ध्यान रहे आपका क्या हो गया, अब देखिए यहाँ माइनस थ्री है, यहाँ माइनस थ्री और यहाँ कितना हो गया ग्यारह दूनी बाईस, तो ये आपका आंसर हो गया। अब इस पक्ष को बना के देखते हैं कि इसका आंसर क्या कर रहा है। तो यहाँ लिखेंगे right hand side equal to three by five गुने माइनस टू बाई इलेवन, यहाँ लिखेंगे अब गुना पाँच बटे चार। अब बच्चों इसको हल करते हैं, पहले ब्रैकेट वाला हल कर लीजिए, तो लिखेंगे तीन बटे पाँच गुना प्लस माइनस माइनस हो जाएगा आपको। यहाँ देखिए आप इसको बना भी सकते हैं यहाँ से, और इसको पहले कटा लीजिए, इसको देखिए क्या कहता है। ये आपका देखिए कितना होगा, दो दूनी चार आपका कट जाएगा और दो दूनी चार कट जाएगा तो ये आपका रहेगा। अब यहाँ क्या है, यहाँ प्लस है और यहाँ माइनस है, तो क्या होगा, प्लस माइनस माइनस आपका होगा, कितना हो जाएगा पाँच बटे ग्यारह दूनी कितना हो गया बाईस हो गया। अब बच्चों इसको देखिए कहाँ आपका कटेगा और कहाँ आपका नहीं कटेगा। तो आइए बच्चों अब इसको यहाँ देखते हैं, इसको यहाँ से यहाँ कटा देते हैं पाँच माइनस को। तो अब क्या हो गया ये आपका तीन और यहाँ माइनस एक है तो कितना हो गया तीन एक तीन, तो कितना हो गया माइनस तीन बाई बाईस हो गया। अब देखिए बच्चों यहाँ माइनस तीन बटे बाईस है और ये भी माइनस आपका तीन बटे बाईस है, तो यहाँ क्या लिखेंगे, लिखेंगे लेफ्ट हैंड साइड बराबर है राइट हैंड साइड। ये आपका बच्चों प्रूव्ड हो गया, यही आपका बच्चों आंसर हो गया। ये कह रहा था कि दायां पक्ष और बायां पक्ष को मिला के अब देखिए क्या सही है या गलत है, यही इसमें कहा जा रहा है। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
बच्चों देख रहे हैं आपके पास तीन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है। ये तीन नंबर क्वेश्चन देखें, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो रिक्त स्थानों की पूर्ति क्या करेंगे, तो यहाँ आपका खाली डब्बा लगा है, यहाँ भी आपका खाली डब्बा है और यहाँ भी आपका खाली डब्बा है और यहाँ भी आपका खाली डब्बा है। तो यहाँ बराबर चिन्ह है, देखिए ये आपको देखना है यहाँ से यहाँ क्या लिखा है और यहाँ से यहाँ क्या लिखा है। आप अच्छी तरह से अगर आप समझेंगे देखेंगे तो आप इसको बना सकते हैं। यहाँ बराबर चिन्ह के पहले देखिए कितना, माइनस आठ बटे सात गुना इक्कीस बटे बारह बराबर इक्कीस बटे बारह। देखिए ये दोनों अंक आपका मिल रहा है और ये अंक आपका नहीं मिल रहा है। ये जो अंक नहीं मिल रहा है इसी अंक को यहाँ ला दीजिए तो आपका आंसर हो जाएगा। बच्चों अच्छी तरह समझिए, क्या कहे हम नहीं समझे, आइए पुनः देख लीजिए। इक्कीस बटे बारह और इक्कीस बटे बारह ये दोनों मिल रहा है ना, ये दोनों जब मिल रहा है और इसमें ये नहीं मिल रहा है तो इसको ले जाइए यहाँ पर तो आपका आंसर हो जाएगा। अब देखिए इक्कीस बटे बारह गुना माइनस आठ बटे सात और माइनस आठ बटे सात गुना इक्कीस बटे बारह, देखिए बराबर हो गया ना। यही बराबर करने के लिए आपको कह रहा है। अब यहाँ देखिए क्या है, मैं पंद्रह बटे सत्रह और ये पंद्रह बटे सत्रह, ये देखिए ये दोनों अंक आपका बराबर है और ये माइनस चार बटे तीन नहीं है तो यहाँ लिख दीजिए माइनस चार बटा तीन, यही आपका यहाँ भरा जाएगा। इस तरह से इसको भरने का टेक्निक है। अब बच्चों यहाँ देखिए आपका कार्य है नौ बटे आठ भागा है, खाली जगह बराबर माइनस तीन बटे दो है। अब इसको क्या करेंगे बच्चों, अच्छी तरह से देखिए यहाँ क्या भरेंगे, माइनस तीन बटे चार करेंगे। जब इसको बनाएंगे आप देखिए यहाँ कहेंगे ये कैसे भरेंगे, तो यहाँ देखिए यहाँ नौ बटे आठ है, यहाँ भाग है, यहाँ गुना कर देंगे और इसको ऊपर इसको नीचे कर देंगे। आप क्या करेंगे देखिए तीन तिया नौ हो जाएगा, यहाँ माइनस आपका है और ये क्या करेंगे चार दूनी आठ है। बच्चों देखिए माइनस तीन बटा दो आपका हुआ कि नहीं, तो ये देखिए इस तरह से इसको बनाया जाता है। बच्चों ध्यान रहे, अच्छी तरह से समझिए, सीखिए, इस तरह से बच्चों बनाया जाता है कि कहीं भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। बच्चों समझिए पहले, उसके बाद आप बनाइए। उसके बाद देख रहे हैं डी नंबर क्वेश्चन में माइनस इक्कीस गुना माइनस पाँच बटे नौ बराबर और माइनस पाँच बटे नौ गुना है और खाली जगह है। अब खाली जगह में आप क्या भरिएगा, कैसे भरिएगा, उसी तरह आप चुनिए, जल्दी से चुनिए। आप देखिए यहाँ माइनस पाँच बटे नौ है, ये आपका माइनस पाँच बटे नौ है, ये दोनों को आप एक ग्रुप में लग दीजिए। अब ये देखिए माइनस इक्कीस आपका बाहर हो गया तो यहाँ इसको माइनस एक लिख लिख दीजिए। अब ये माइनस इक्कीस को जो लिखे, ये देखिए ये भी ग्रुप इसमें आ जाता है और ये दोनों ग्रुप भी इसमें मिल जाता है। तब देखिए आपका लेफ्ट हैंड साइड इधर बराबर हो गया और इधर भी ये बराबर हो गया, यहाँ से ये बराबर हो गया और ये भी बराबर हो गया। इस तरह से देखिए आपका खाली जगह को भरो, कितनी अच्छी तरह से आप समझ गए। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। बच्चों देख रहे हैं आपका क्या कर रहा है, गुणात्मक प्रतिलोम विलोम। तो गुणात्मक प्रतिलोम कैसे बनता है इसको देखिए। व्युत्क्रम, व्युत्क्रम का मतलब उल्टा। तो जैसे देखिए बारह बटे तेईस है तो क्या करेंगे, तेईस को ऊपर लिख लीजिए और ऊपर को नीचे कर दीजिए, तो ये आपका आंसर हो गया। बात को समझिए, गुणात्मक प्रतिलोम यानी व्युत्क्रम कहा रहा है, यानी उल्टा कर देना है, नीचे को ऊपर कीजिए, ऊपर को नीचे कीजिए। यहाँ बारह बटे तेईस है तो तेईस बटे बारह लिख दिए, हो गया। अब यहाँ क्या कर रहा है, माइनस ग्यारह बटे उन्नीस, तो उन्नीस को ऊपर लिख लीजिए बच्चों और ग्यारह को नीचे लिखिए, लेकिन चिन्ह याद रहे नीचे नहीं कीजिएगा, चिन्ह ऊपर ही रहने दीजिएगा, इस चीज़ को याद रखिएगा। अब यहाँ क्या है, एक ही अंक है, पाँच है, अब इसको क्या करेंगे, इसको नीचे एक कर देंगे। अब देखिए इसको व्युत्क्रम करेंगे तो कितना होगा, एक बटे पाँच होगा। का मतलब हो गया कि यदि यहाँ आपका पाँच है, ऊपर में अंश पाँच है, तो नीचे में हर अगर नहीं दिया है तो उसको एक मान लिया जाता है, जो कि मान के आपको यहाँ बनाया गया है। तो ये पाँच बटा एक हुआ, इसका मतलब हो गया एक बटे पाँच आपका ये आंसर हो गया। अब यहाँ माइनस एक, तो माइनस एक नहीं कुछ है तो अंश ऊपर नीचे हर हो गया। अब क्या करेंगे, तो यही आपका आंसर हो जाएगा। बच्चों ध्यान रहे इस चीज़ को कि कैसे बनाया जाता है। आपका माइनस में है तो प्लस लिखेंगे और प्लस में है तो माइनस लिखेंगे, लेकिन आप देखेंगे ऊपर को नीचे, नीचे को ऊपर करके इसको बनाया जाता है। बच्चों देख रहे हैं डी नंबर में क्या कहता है, माइनस एक है, तो यहाँ जब आप लिखेंगे तो इसको क्या लिखेंगे, यदि नीचे एक लिखते हैं तो फिर वही तो रह जाता है ना, तो आप क्या लिखेंगे, माइनस एक का प्रतिलोम माइनस एक होगा, यही बच्चों आपका आंसर होगा। उसके बाद क्वेश्चन यहाँ देख रहे हैं आपका ई नंबर क्वेश्चन है कि दो बटे माइनस पाँच, तो क्या करेंगे, पाँच को आप ऊपर लिख लीजिए और नीचे के दो लिख लीजिए, और चिन्ह आपका कहाँ है, माइनस ऊपर में है, तो चिन्ह आपको माइनस में रहेगा। आप कहिएगा नीचे, नीचे में चिन्ह नहीं रहता बच्चों, याद रहे, उसको ऊपर में दीजिएगा। तो आपका यहाँ आंसर क्या हो गया, माइनस पाँच बटा दो। ये आपका बच्चों चार नंबर कंप्लीट हो गया। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। बच्चों देख रहे हैं आपका क्वेश्चन, आप देखेंगे कि ये बहुत लंबी चौड़ी क्वेश्चन आ गया, इसको कैसे बनाएंगे। तो ये कह रहा है क्या, सत्यापित कीजिए। इस चैप्टर में आपको जांच करने के लिए कहा रहा है, जांच कीजिए सही है कि गलत है, आपके मेमोरी पावर को वो देख रहा है। तो आइए इसको कैसे जांच करेंगे, चलिए देखते हैं। तो लिखेंगे बच्चों लेफ्ट हैंड साइड बराबर है, क्या लिखेंगे, तीन बटे पाँच गुना दो बटे सात प्लस तीन बटे सात। अब इसको हल कीजिए, जल्दी से देख लीजिए, हल कर लेते हैं। तीन बटे पाँच, ये आपका भिन्न का जोड़ हो गया, सात और सात का लघुत्तम कितना हो गया आपका, सात हो गया। अब ये तो कुछ नहीं कटेगा, तो तीन और दो को जोड़ दीजिए, कितना हो गया, पाँच हो गया बच्चों। अब क्या करेंगे, ये पाँच और ये पाँच कट गया, अब क्या बच गया आपके पास, तीन बटे सात, ये आंसर हो गया। अब ये लेफ्ट हैंड साइड का बनाए तीन बटे सात आया। अब हम राइट हैंड साइड का बनाएंगे कि उसका आंसर कितना होता है, तो उसको भी तो लिखना होगा ना। तो लिखेंगे right hand side equal to, लिखेंगे थ्री बाई फाइव गुने दो बटे सात, उसके बाद लिखेंगे जोड़, उसके बाद लिखिए तीन बटे पाँच गुना तीन बटे सात। ये आपका हिसाब है बच्चों, ध्यान रहे। अब पहले ब्रैकेट वाला काम कर लेते हैं, घबराइएगा नहीं, आप अच्छी तरह से बच्चों देखें, समझें और सीखें।
कैसे इसको बनाया जाता है। तो देखिए कोई दिक्कत नहीं है, अच्छी तरह समझ जाएंगे आप। तो यहाँ तीन बटे पाँच और दो बटे सात तो कटेगा नहीं, तो तीन और दो को गुना कर दीजिए, कितना हो गया, छः हो गया, और सात बचे कितना हो गया, पैंतीस हो गया। यहाँ जोड़ है तो जोड़ लिख दीजिए। अब ये तीन है, तीन है, ये पाँच है, सात है, कुछ नहीं कटने वाला है, तो क्या करेंगे, तीन और तीन को गुना कर देंगे तो नौ हो जाएगा, सात और पाँच को गुना करेंगे तो पैंतीस हो जाएगा। बच्चों ये देखिए आपका भिन्न का जोड़ आ गया। भिन्न का जोड़ तो आप बच्चों जान रहे हैं, आप जल्दी से बनाइए और आंसर कमेंट में दीजिए कि आपका आंसर कितना आया। चलिए तब तक इधर बना देते हैं, आप कमेंट में इसका जवाब देंगे। तो पैंतीस और पैंतीस का लघुत्तम कितना आ जाएगा बच्चों, पैंतीस हो जाएगा। और यहाँ छः और नौ है तो छः और नौ को जोड़ेंगे तो कितना होगा, पंद्रह होगा। तो बच्चों ध्यान रहे, अब पंद्रह बटे पैंतीस है, इसको अच्छी तरह कटेगा, अच्छी तरह से कटा के देखिए, अगर कट रहा है तो कटाइए। कितना कटाएंगे, पाँच तिया पंद्रह और पाँच सते पैंतीस, कितना हो गया आपका, तीन बटे सात आया। बच्चों ध्यान रहे आपका यहाँ देखिए ये तीन बटे सात यहाँ भी है बच्चों, आपका यहाँ तीन बटे सात यहाँ भी आया। तो अब हम क्या लिख सकते हैं, left hand left hand side बराबर है right hand side, that is proved, your answer is correct. बच्चों ये आप सत्यापित किए, ये जांच किए कि आप मेरा आंसर सही है या गलत है, इस तरह से इसको सत्यापित। बच्चों बी नंबर क्वेश्चन को देख रहे हैं, चार बटे पाँच गुना आठ बटे तेरह माइनस पाँच बटे तेरह इक्वल टू चार बटे पाँच गुना आठ बटे तेरह माइनस चार बटे पाँच गुना पाँच बटे तेरह है। तो इसको बच्चों हल करते हैं। पहले विधि को आप पढ़े लेफ्ट हैंड साइड से बनाए और आप क्या बनाएंगे, एक ही साथ बनाएंगे, इसको सीखना है ना। चलिए वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक करते चलिए और दोस्तों को भी शेयर करते चलिए बच्चों। तो बनाते हैं इसको, देखिए बहुत ही सरल ढंग से आपको बता रहे हैं कि आप समझ जाइएगा, घबराइएगा नहीं, अच्छी तरह से बैठिए बच्चों, कॉपी कलम निकाल के अभ्यास करते चलिए। चलिए यहाँ लिखेंगे चार बटे पाँच गुना, अब यहाँ देखिए ये भिन्न का आपका घटाव हो गया, ब्रैकेट भी है तो पहले ब्रैकेट का काम करते हैं। यहाँ लिखेंगे तेरह लिखेंगे, क्योंकि तेरह और तेरह का लघुत्तम निकाल के यहाँ तेरह लिख दिए। अब क्या करेंगे, आठ और पाँच है तो आठ घटा पाँच करेंगे तो कितना होगा, आठ में पाँच घटाएंगे तो तीन बचेगा। यहाँ बराबर चिन्ह है तो यहाँ बराबर चिन्ह दे दीजिए बच्चों। अब यहाँ आते हैं, ये ब्रैकेट का काम करते हैं। तो ब्रैकेट का काम करते हैं, देखिए चार और तेरह आठ पाँच कहीं नहीं कटने वाला है, क्या करेंगे, ऊपर ऊपर को गुना कर देंगे। आठ चौके कितना हो गया, आठ चौके बत्तीस हो गया। अब यहाँ क्या करेंगे, तेरह पच्चे कितना हो गया, तेरह पच्चे पैंसठ हो गया, क्योंकि ये मेरा कहीं कटेगा नहीं तो इसको यहाँ लिख किया। अब यहाँ क्या है, माइनस, तो माइनस लिख दीजिए। पाँच और ये पाँच है आपका, ये पाँच और पाँच है तो ये पाँच और पाँच आपका ये कट जाएगा। अब बच्चों यहाँ क्या करेंगे, अब देखिए अब यह तो कटेगा नहीं, तो क्या हो गया आपका, चार बटे तेरह हो गया। अब यहाँ से क्या करेंगे, हल करते चलिए, नेक्स्ट चलते हैं, चार बटे पाँच। अब यहाँ बच्चों ध्यान रहे, आप देखिए अच्छी तरह से, ये आपका पाँच और तीन कटेगा नहीं कटेगा, क्या करेंगे, चार और तीन को गुना कीजिए, चार तिया बारह हो गया, तेरह पचे पैंसठ हो गया, यहाँ पर लिख दीजिए, बराबर चिन्ह है लिख दीजिए। अब यहाँ देखिए पैंसठ और तेरह है, तो पैंसठ और तेरह का हम लघुत्तम निकालते हैं तो कितना होगा, पैंसठ, ये हो गया आपका तेरह हो गया, लघुत्तम निकाल लेते हैं कितना होता है देखिए, तो तेरह एका तेरह, तेरह पचे पैंसठ, यानी लघुत्तम कितना निकला आपका पैंसठ ही आया। तो बच्चों यहाँ पैंसठ लिख लेते हैं। आप क्या करेंगे, पैंसठ में एक बार भाग देंगे तो कितना, एक ही बार पैंसठ होगा, तो यहाँ लिख देंगे बत्तीस लिख देंगे, और घटा है, अब यहाँ कितना है तेरह है, तो तेरह पचे पैंसठ पाँच हो गया, और पाँच और चार को गुना करेंगे कितना होगा, बीस हो जाएगा। बच्चों अब ध्यान दीजिए, आप देखिए कैसे बनाते हैं इसको, बारह बटे पैंसठ को लिखेंगे बराबर, यहाँ बीस है, क्या करेंगे यहाँ दो लिखिए, तीन में दो गया एक हो गया, तो देखिए यहाँ कितना आ गया आपका बारह हो गया, और यहाँ कितना आ गया पैंसठ हो गया। तो बच्चों देखिए ये बारह बटे पैंसठ, ये भी आपका बारह बटे पैंसठ हो गया, तो बत्तीस में बीस को घटाइए तो बारह हुआ, और इसको जब हम हल किए तो आपका ये बारह बटे पैंसठ आया, ये आपका भिन्न का घटाव में आ गया, तो भिन्न को घटाव में हम घटा किए। अब देखिए बच्चों आपका क्या होता है, लेफ्ट हैंड साइड बराबर हो गया राइट हैंड साइड। यही बच्चों आपका ये प्रूव करने के लिए कहता था, यही आपको जांच करने के लिए कहता था कि क्या आपका आंसर क्वेश्चन जो दिया गया है ये वाकई में ये सही है दोनों पक्ष। तो हम देखते हैं कि ये भी पक्ष मेरा बराबर हो गया और ये भी पक्ष मेरा इक्वल हो गया, यानी दोनों हिसाब में मेरा इक्वल आंसर है, दोनों आपका बराबर हो गया। बच्चों आज का क्लास आपके लिए कितना यूजफुल रहा, अगर काफ़ी उपयोगी रहा तो एक लाइक करते चलिए और वीडियो को पाते ही आप लोग कमेंट कीजिए। अगर आपको किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम है तो मेरे व्हाट्सएप नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हैं, और वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाइए और कमेंट कीजिए कि आपको कैसी कैसी वीडियो चाहिए, क्या समस्या है, कैसी कैसी आपको शिक्षा मिल रही है, क्या आप वाकई में अच्छी तरह से अच्छे अंक प्राप्त करने के लिए अच्छी पढ़ाई कर रहे हैं। तो आपसे मेरा रिक्वेस्ट है कि आप लोग जब भी हमारी वीडियो को देखें, कॉपी कलम निकाल के पढ़ें, बैठें और अभ्यास कीजिए। बच्चों आप लोग वीडियो को देखेंगे खाली तो देखने से खाली आप सीखिएगा नहीं ना, आपको ये मैथमेटिक्स है, आपको सीखना पड़ता है, प्रैक्टिस करना पड़ता है। आप लोग जितना प्रैक्टिस करेंगे उतना आपका ज्ञान इम्प्रूव होगा और अच्छी तरह से एग्जाम में अच्छे अंक को प्राप्त कर सकते हैं। आप सफल होइए, यही मेरी कामना है। मेरे वीडियो को आप अंत तक देखिए बच्चों, आपको बहुत बहुत धन्यवाद। बच्चों आपसे मेरा रिक्वेस्ट है कि आप लोग सुबह में जल्दी से उठेंगे और जल्दी से मुँह हाथ धो के थोड़ा सा पढ़ाई को जारी रखेंगे और माता पिता का आज्ञा का पालन करेंगे और बड़ों को प्रणाम करेंगे और छोटों को आदर सत्कार देते रहिएगा। तो आपसे क्या होगा, आपकी बुद्धि बढ़ेगी, यश बढ़ेगी और विद्या आपका बढ़ते ही हो जाएगा। बच्चों आज का वीडियो यहीं समाप्त करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching my video.